तो आज क्या बात करेंगे हमें खुद नहीं पता कि हम बात क्या करेंगे और मैं आपको सिखाऊंगा कि जब आपके पास कोई टॉपिक नहीं होता तो किस तरह से आप बात की खाल निकालते हो हम बात की खाल निकालेंगे आज लाइट इदर से आ रही है या इधर से आ रही है इधर तो पुरा अंदेरा हो गया और इधर ठीक है ये ठीक है तो हम बात की खाल निकालेंगे और पता नहीं है कि करना क्या है भाई पानी बहुत उपर आ रखा है ये देखो पता ही पानी उपर आ गया है कैसे आया ये मुझे नहीं पता और जंडा इस लहराइंग and हम बात की खाल निकालने जा रहे हैं यह exposure की क्यों नहीं आ रहा exposure ठीक आओ भई exposure ठीक नहीं आ रहा तो क्या करेंगे पता नहीं कैसे करें मेरे को तो समझ में नहीं आ रहा रुप जाओ यहां पर बैठ जाते हैं यह कुरसी है इस कुरसी पर बैठ जाएं और फिर हम निकालते हैं बात की खाल let's take out the खाल of the बात and the बात की खाल is यह camera हमारे पास है यहां पर इस camera को हम यहां पकड़ लेते हैं यह रहा हमारा camera तो आज का दिन गया कुछ ऐसा कि मैं बहुत सोच रहा था कि किस बारे में हम बात करें लेकिन बात तो हमारे पास कुछ है नहीं कि किस बारे में बात करें तो हम ने सोचा कि हम camera on कर देते हैं और camera on करके देखते हैं कि हम किस तरह से आपसे बातचीत कर सकते हैं तो ये camera on है अब और हमारे पास कोई बात नहीं है एक तरीका है मेरे पास अकर मैं internet पे जाऊं और देखते हैं कि हम internet पे जाते हैं और google पे हम search करते हैं talk talk search करा talk to me talk to me अब ये बतानी क्या आगया है तो talk to me एक कोई serial है बतानी क्या है अच्छा बैना group of friends discover how to conjure spirits using m-word चलो आज हम बात करते हैं बूत की बूतों की बात करते हैं आपने कभी बूत देखे हैं मैंने तो नहीं देखे लेकिन बूत होता क्या है इसके बारे में बात करी जा सकती है बाई क्या ये क्यों लट चके ये तो नीचे इत तरफ चला गया है भातों अब पतानी इससे पहले वाली बाते हैं आई भी हैं या ने आई आई हैं आई यारी है ऐसी पकड़ लेता हूँ मैं इसको तो ऐसे पकड़ के बात करते हैं तो भूत मैंने तो देखा नहीं है लेकिन कभी-कभी आपको एक वो होता है डर और डर ही भूत को जनम देता है जब हम किसी चीज से डरते हैं या कोई चीज हमारे दिमाग में चल रही होती है तो हम चीजें इमाजन करने लगते हैं और जब हम चीजें इमाजन करने लगते हैं तो फिर हमें दिखने भी लगती है और यही हमारी शक्ती है इंसान की कि what we imagine, we get that only इसलिए लोग बोलते हैं manifest करो, manifest करो तो जो manifestation है वो भी आप एक ही चीज को जब बार-बार सोच रहे होते हो तो वो फिर सच होने लगती है हमारा दिमाग, हमारा mind उसको मानने लगता है और फिर वो हमारे साथ होने लगती है तो यह power है हमारे दिमाग की हमारी manifestation या हमारी सोच की और यही सोच है वो जो जनम देती है, अलग-अलग चीज़ों को, आप उसको भूत भी बोल सकते हो, जब हम डर के बारे में सोच रहे होते हैं, या हमारे जिंदिगी में कुछ ऐसा चल रहा होता है, जिससे हमें बहुत डर लग रहा होता है, या कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, जिसको हम रसी में साप दिखना, या कुछ भी हो सकता है वो, तो वो है क्या, रसी तो रसी है, रसी का कोई, उसमें कोई गलती नहीं है, रसी की के भाई वो तुम्हें साप दिख रही है, लेकिन तुम्हारे दिमाग ने सोच लिया कि वो साप है, तो वो फिर तुम्हें साप जैसी द बूत है तो वो कपड़ा तो कपड़ा है लेकिन हमारा दिमाग यह मान लेता है कि वो भाई बूत है या वो कोई चीज है वो जो हमारे दिमाग में जो डर बैठा हुआ है वो रिफलेक्ट करने लगता है उन चीजों के ऊपर तो इसी तरह से अगर हम कोई चीज पॉजिटिब I want to see myself as a successful businessman I want कि मेरी health अच्छी हो या जो भी चीज अगर हम उसको बहुत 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 गहरी तरीके से मानने लगते हैं और अपने दिमाग को बार बार repeatedly ये कहने लगते हैं कि हाँ ये होगा या ऐसा होना चाहिए या ऐसा हो रहा है तो वो चीज फिर actually में होने लगती है ये ही है manifestation ये ही है डर ये ही है आपके दिमाग की पावर और ये ही है जो आपको success भी दिला सकती है और आपको बरबाद भी कर सकती है हमारा दिमाग इतना खतरनाक है कि अगर हम सोचें कि हम बिमार है और हम negative सोचते जाएं तो फिर हम बिमार भी होने लगते हैं और अगर हम positive सोचें तो हम positive होने लगते हैं हम positively हमारी body react करने लगती है हमारे काम उसी हिसाब से चलने लगते हैं और इसका example एक experiment हुआ था मुझे दिहान ने आ रहा कि वो कौन सी country में हुआ था जिसको हम कहते हैं placebo effect placebo effect में उन लोगों ने क्या करा कि उन्होंने कुछ लोग select करे जो के बिमार थे उन में से आधे लोगों को तो असली दवाई दी गई और आधे लोगों को ऐसे मतलब एक गोली दे दी गई मतलब वो दवाई चाहे आप कहलो पानी था या एक चूरन की गोली थी या कुछ भी तो आधे लोगों को वो सच्ची की दवाई मिली आधे लोगों को वो नकली की दवाई मिली उन लोगों को वो दवाई दी गई बोलके कि ये भई जो आपकी बिमारी है ये उसके लिए दवाई है अब चौकाने वाली बात ये थी कि जितने लोग दवाई से ठीक होए उतने ही लोग जो दवाई नहीं खा रहे थे पर ये सोच के खा रहे थे कि वो दवाई है और डॉक्टर ने दिये है वो ठीक हो गए तो कि आपके दोस्त ने बोला था कि यार ये बहुत अच्छा डॉक्टर है तो वो आपको ना भाई ऐसे चूरन की गोली भी दे दे या एक शुगर की गोली भी दे दे तो भी आप ठीक हो जाओगे क्योंकि आप सोच रहे हो कि यार इस बड़े डॉक्टर ने मुझे दवाई दी है तो आपका दिमाग आपकी बोडी उसी हिसाब से रियाक करने लगती है और अगर आपको किसी ऐसे डॉक्टर के पास भेज दिया जाए और बाद में वो चाहे सबसे अच्छी दवाई भी दे लेकिन बाद में आकर कोई आपको बोले कि भाई ये डॉक्टर तो बहुत बि तो ये खेल ना उस गोली का है ना उस डॉक्टर का है ना और किसी चीज का है बलकि आपके दिमाग का है और आपके विश्वास का है तो आप विश्वास किसमें कर रहे हो वो जादा इंपौर्टर्ट है विश्वास अच्छे की तरफ करोगे तो अच्छा होगा बुरे की तरफ करोगे तो बुरा होगा और ये विश्वास को कंट्रोल कौन कर रहा है हम खुद कर रहे हैं हमारा दिमाग कर रहा है हम अपने आपको जो बोलते हैं हम उसी हिसाब से रियाक करने लगते हैं, उसी हिसाब से चीजें हमारे चारो तरफ होने लगते हैं और उसी हिसाब से हमें उनका रिजल्ट भी बिलने लगता है। सोच कितनी स्ट्रॉंग होती है और सोच आप से क्या-क्या करवा सकती है आप मुझे बताना कि आपको क्या लगता है आपके साथ कभी ऐसा होता है कि अगर आप कुछ negative सोचते हो तो सब कुछ negative होने लगता है और अगर आप positive सोचते हो तो सब कुछ positive होने लगता है बताना किसके साथ क्या-क्या हुआ और यह देखो एक छोटा सा एक वीडियो बन गया मुझे दिखा रहा है हमने 10 मिनिट बात कर लिए 10 मिनिट बहुत होते हैं इसमें से मैं कुछ ऐसा काटने लाइक तो है नहीं जो मैं काटून तो मैं ये वीडियो ऐसा का ऐसा ही डाल दूगा और हवा बहुत तेज़ चल रही है और अजान हो गई है अजान होती है तो हमें चुप हो जाना चाहिए prayers हैं और prayers ही जिन्दगी में काम करती है आप अपने लिए करें prayers दूसरों के लिए करें प्रेयर्स बहुत बहुत पावर है प्रेयर्स में दुआ में बहुत पावर है और बदुआ में भी उतनी ही पावर है तो पावर आफ वर्ड्स मिलते हैं फिर हम अगले वीडियो में I hope कि आप लोगों को अच्छा लगा हो ये टॉपिक जिसके उपर हमने बात करी टेक केर बबाई चाओ हमारा समान यहां रखा हुआ है और अब हम यहां से निकलते हैं बबाई